ये है चाइना की गोई जो वैले ये 565 मीटर गहरी है और इसे प्रित्वी में बनी दरार कहते हैं इस विशाल खाई ने लोकल कम्यूनिटी को सदियों से अलग कर रखा है न्यू यॉक की आर्किटेक्ट वेंडी फॉक इस दूर दराज इलाके में ये देखने आई है कि कैसे आज की एंजिनरिंग से वो काम हो रहे हैं जो हमें नामुम्किन लगते थे यहां का नजारा वाकई बहुत खुबसूरत है ये इस वैली को पार करने के मुश्किल सफर पर निकली है ये बहुत ही मुश्किल सफर है क्योंकि रास्ते बहुत ही उबर खाबड हैं और इस काउंटी के एक तरफ से दूसरी तरफ जाने का ये रास्ता ही एकलौता रास्ता है ये पाँच घंटे का रास्ता है जिसमें इनसान परेशान हो जाता है इस तरफ की खड़ी धलान और दूसरी तरफ की खड़ी चढ़ाई पर का सफर खतरनाक है ये रास्ता खतरनाक है क्योंकि यहां कई सारे पत्थर और बगल में गहरी खाई है यहां लैंड्सलाइब्स भी होती है और रास्ते के भगल में बड़ी चटाने हैं जिनकी वज़े से ड्राइवर्स को समल कर ड्राइव करना होता है ये खाई यहां के लोगों के लिए भी बड़ी मुसीबत है ग्विजो के इस हिस्से में लगभग साढ़े तीन सो करोड लोग रहते हैं और इन टेड़े मेड़े और मुश्किल रास्तों की वज़े से यहां के किसानों के लिए अपनी फसल बाहर ले जाकर बेचना बहुत मुश्किल है और इसी वज़े से यह चाइना के सबसे गरीब इलाकों में से एक है यह परिशानी हल करना बहुत ज़रूरी है लेकिन यहां खाई आधे किलोमीटर से ज़ादा गहरी है और ऐसी जगा पर ब्रिज कभी नहीं बना है वादियों में सफर करना हमेशा से ही मुश्किल रहा है दूसरी शताबदी बीसी में हिमाले में सिल्क ट्रेड के लिए बनी सडक में सौ हैपिन्स जैसे घुमावदार रास्ते थे पर ऐसे रास्ते आज की गाडियों के लिए ठीक नहीं है 1936 में बनाना हॉइस से इंस्पिरेशन लेकर एंजिनियर जेम्स कॉरन ने सबसे पहली चेर लिफ्ट बनाई थी जो स्कीर्स के लिए अच्छी थी लेकिन गाडियों के लिए नहीं और 1974 में इवल कनीवल ने स्नेक रिवर कैनियन को रॉकेट से पार करनी की कोशिश की ये है बेइपैंजेंग फर्स्ट ब्रिज इसका डेक जमीन से 565 मीटर उपर है और ये दुनिया का सबसे उंचा ब्रिज है इस ब्रिज के नीचे खड़े होकर इसका नजारा कुछ और ही होता है ये खुबसूत और ये कमाल की बात है कि ये कितना उंचा है और कितने नीचे तक जाता है ये एक दशमलव तीन किलोमीटर लंबा है और केबल्स पर टिकेव दुनिया के सबसे लंबे ब्रिजिस में से एक है इस जगह पर ब्रिज बनाना नाममकिन लगता है ये बहुत चुनौती भरा है लियो बो इस ब्रिज के डेपिटी चीफ एंजिनियर है तो ये है बेपिन जैंग ब्रिज? पैदल चलने वालों का यहां आना मना है पर ये दो साथियों को इसे दिखाने लाए हैं ये बहुत उचा है हाँ बहुत उचा है जब हम यहां आये थे तो एक तरफ से दूसरी तरफ जाना बहुत मुश्किल हो गया था तो कैसा लग रहा है? कि यह सच में बहुत अच्छा लग रहा हैं मैं पहली बार यहां आए हूँ और इस ब्रिज को इससे पहले मैंने सिर्फ जुक्री टावर्स से बना है, जिन में से बड़ा वाला दो सो उनातर मीटर उंच है। बिच का ये बीस हजार टन का डेक लंबाई में पांच टाइटानिक्स जितना है। ये इतना उंचा है कि न्यू यॉर्क का वर्ल्ड ट्रेड सेंटर इसके नीचे आ जाए। ये डेक टावर्स से 400 किलोमीटर के केबल से जुड़ा है, जो लंडन से एम्स्ट्रिडान तक के रास्ते जितने लंबे हैं। दुनिया में इसके जैसा और कोई ब्रिज है ही नहीं। लेकिन इस अनोखी स्ट्रक्चर को बनाने के लिए टीम को कई एंजिनिरिंग चैलेंजिस का सामना करना पड़ा था। कोई इतने ज़्यादा उंचे कॉंक्रीट टावर्स कैसे बना सकता है। कॉंक्रीट को इतने नीचे से इतने उपर पंप करके भीजना बहुत मुश्किल है। इसके कंस्ट्रक्शन में ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। और इतने खतरनाक इलाके में इतना लंबा ब्रिज डेक आखिर कैसे लगाया जा सकता है। यहाँ पर वादियां इतनी गहरी हैं कि नीचे की जमीन दिखाई भी नहीं देती। एक ब्रिज डेक के लिए इतनी उची टेंप्ररी स्काफोल्डिंग कैसे बनाई जाए। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि खड़ी वादियां जो छुपी हुई गुफाओं और गिरने वाली चटानों से भरी हैं वहां किस तरह का ब्रिज बनाएं। इस जगा ब्रिज बनाना हमारे लिए बहुत मुश्किल काम हैं कि हम ये कर पाएंगे की नहीं। ये नामुम्किन लगने वाले एंजिनेरिंग के कारनामों को करने के लिए टीम को पुराने जमाने की खोजों से प्रेड़ना लेनी होगी। ये एंजिनेरिंग के इतिहास का हिस्सा है। एक बेहत नए टाइप का ब्रिज है जो उस वक्त लोगों ने सोचा नहीं था कि बनाया चा सकता है। ओ वाव। क्या नजारा है। हमारे उपर से ट्रेन जा रही है। और नीचे बहुत गहरा ही है। ये चाइना के गुईजो और युएन नान रीजिन्स हैं। इन्हे सदियों से इस खाई ने अलग किया है। लेकिन अब नहीं। ये है बाई पाइन जांग फर्स्ट ब्रिज। दुनिया का सबसे उचा ब्रिज। ये ब्रिज लंबाई में एक दशमलव तीन किलोमीटर का है। इसके टावर्स वादी की जमीन से साथ सो पचास मीटर उपर तक जाते हैं। स्टैच्यू अफ लिबर्टी मिलाकर भी इतने उंचे नहीं होंगे। लेकिन इस विशाल ब्रिज को बना पाने से पहले एंजिनियर्स को यहां की जान लेवा जियोलोजी से जीतने की जरूरत थी। और ट्रक्स। आर्किटेक्ट वेंडी फॉक नीचे की खाए को देखने गई है। इस इलाके में पाई जाने वाली चट्टाने बहुत ही सॉफ्ट हैं और यहां खड़ी धलान है। और उससे भी बड़ी मुश्किल यह है कि यहां पर पूरे पहाड में कई छीपी हुई गुफाएं और दरारे हैं। इसलिए एंजीनियस के लिए यहां ब्रिज डिजाइन करना बहुत ही मुश्किल काम है। समस्या यह है कि ज्यादतर लॉंग स्पैन ब्रिजिस को चटानों पर बने सपोर्ट एंकर्स का सहारा लगता है। आक ब्रिज पर पड़ता बजन उसे नीचे दबाता है और ब्रिज का कर्वड शेप इस दबाव को साइड में भीजता है। इसलिए नीचे उन्हें बहुत बड़े अंकर्स की जरूरत होती है। जबकि सस्पेंशिन ब्रिज में डेक दो केबल्स पर टिका होता है और उन्हें भी तूटने से बचाने के लिए विशाल अंकर्स की जरूरत होती है। लेकिन यहां के लैंड स्लाइड में बार बार गिरने वाली सौफ्ट चटाने ऐसे विशाल अंकर्स को सभाल नहीं सकती। डेपुटी चीफ एंजिनियर लिव बो के लिए ये बहुत बड़ी प्राबलम है। यह बहुत ही किस्म की जियालोजी है। यह है लाइमस्टोन रॉक। आप देख सकते हैं यहां कितनी गुफाएं और चटाने और दरारे हैं। इस तरह गुफाएं ब्रिज फाउंडिशन्स को कमजोर बनाने का काम करती हैं। ब्रिज डिजाइन और कंस्ट्रक्शन के लिए ये बहुत बड़ी प्राबलम है। इससे काफी सारे इंजीनियर्स परेशान हो जाते हैं। इसका हल बस यही है कि ऐसी ब्रिज डिजाइन बनाएं जिसे एंकर्स की सहारे की जरूरत न पड़ें। तो इस टीम को बीते कल की खोजों से सीख लेनी की जरूरत है। हम इस सुहानी सुबह के वक्त बोट पर बैठ कर थेम्स रिवर से होते हुए लंडन घूम रहे हैं। बहुत मसा आ रहा है। फिजिसिस्ट एंड्रू स्टील लंडन को एक नए नजर ये से देख रहे हैं। जरा इस बेहत खूपसूरत स्ट्रक्चर को देखो। यहां का मशूर टावर ब्रिज है ये। बोट में बैठ कर इसे देखना बड़ा ही मज़ेदार है। ब्रिटिन के इस कैपिटल में कई अलग-अलग तरह के बेमिसाल ब्रिजिस हैं जो चाइना की टीम को आइडिया दे सकते हैं। ये है ब्लाक फ्रायर्स ब्रिज। ये एक आज ब्रिज है जो 1869 में बनाए गया था। इसके नीचे से हमें ये खुबसुरत रॉट आइरन रिप्स दिखाए दे रही हैं। जिनके सहरे पूरा ब्रिज टिका हुआ है। और ये है चेल्सी ब्रिज। ये एक सस्पेंशन ब्रिज है। आपको इसके ऊपर वो बड़ा सा लाल केबल दिख रहा है। वही इसका में केबल है। इन विशाल ब्रिजिस के अलावा ऐसे ब्रिजिस भी हैं जो मशूर नहीं हैं। उन में से एक ब्रिज दुनिया का सबसे जरूरी ब्रिज है। ये एंजिनियरिंग के इतिहास का खास है। बिलकुल आज के जमाने के ब्रिज जैसा। उस वक्त लोगों ने सोचा नहीं था कि ये बना पाएंगे। 1873 में बनाया गया ये है आलबर्ट ब्रिज। और स्ट्रेट केबल्ज है। ये कुल मिलाकर 216 मीटर लंबे है और में स्पैन 137 मीटर का है। अलबर्ट ब्रिज को ब्रिटिश एंजिनियर रोलन्ड मेसन ओडिश ने डिजाइन किया था। जो एक नामुमकिन दिखने वाला काम करना चाहते थे। विक्टोरियंज ने पहले भी कई अलग-अलग किस्म के लिकिन एक ऐसी डिजाइन थी जो वो लोग बना ही नहीं पा रहे थे। उससे कहते हैं केबल स्टेट ब्रिज। और ये आइडिया असल में कई सदियों पुराना है। 16 सदि में सबसे पहली बार केबल स्टेट डिजाइन्स को सामने ला गया था। जबकि तब तो केबल्स का आवशकार भी नहीं हुआ था। एक केबल स्टेट ब्रिज की डिजाइन ऐसी होती है कि उस पर पढ़ने वाला जोर केबल्स अपने साथ ऊपर लिजाते हैं और वहां से वो टावर से नीचे जाता है। इस तरह से इसे किनारे पर अंकर्स नहीं चाहिए। लेकिन 19 वी सदी में कोई भी कभी केबल स्टेट ब्रिज नहीं बना पाया था। क्योंकि उस पर पढ़ने वाला जोर एक कॉंपलेक्स तरीके से पढ़ता है। प्रॉब्लम ये थी कि इसमें काल्कुलेशन बहुत मुश्कल थी। आप ही सोचिए इस केबल स्टेट ब्रिज पर पढ़ने वाली फोर्स को कैसे काल्कुलेट करें। यहाँ पर अलग-अलग अंगल्स पर कई सारे केबल्स लगे हुए हैं जो ब्रिज को होल्ड करता है। इसमें ट्रिग्नॉमेट्री कैसे लगाएं। एक केबल पर अगर बहुत ज़ादा जोर पढ़ गया, तो पूरा का पूरा ब्रिज तबाह हो सकता है। दो सौ सालों तक लोग यही सोचते रहे कि केबल स्टेट ब्रिज कभी बनाया ही नहीं जा सकता। और इश को केबल स्टेट ब्रिज बनाने से जुड़े खतरों का पता था। तो अलवर्ड ब्रिज को बनाने के लिए उन्होंने इसे अकलमंदी के साथ सस्पेंशन ब्रिज से मिला दिया। अब यहां उपर से हम देख सकते हैं कि यह ब्रिज कैसे काम करता है। हम इसके बीच में खड़े हैं यह इसका में सस्पेंशन ब्रिज वाला हिस्सा है। और यहां पर है छोटे सस्पेंडर्स, आप देख सकते हैं। और ये है main cable जो पूरे bridge को जोडने का काम करते हैं, जिससे bridge को पूरी तरह से support मिल जाता है और आखर में ये चीज इस bridge को सबसे special बनाती है देखिए, ये cable stays हैं इस angle से साफ दिखता है कि ये क्या करते हैं ये इस पर पढ़ने वाला वजन थोड़ा बाट लेते हैं और उस वजन की फोर्स को उन टावर्स में भेज देते हैं इस एक ब्रिज में दो ब्रिज हैं ओर्डिश की अनोखी डिजाइन का यही सबसे कम्माल का आइडिया है अलबर्ड ब्रिज के रूप में पहली बार एक केबल स्टेट ब्रिज बनाया गया था जिसे एंकर्स की जरुवत नहीं थी और चाइना के एंजिनियर्स को ऐसा ही ब्रिज बनाना था ओडिश के ऐसा ब्रिज बनाने में काम्याब होने पर एंजिनियर्स इस डिजाइन को एक नए नजरिये से देखने लगे थे और जो पहले नामुम्किन था अब अचानक मुम्किन हो गया आज कल केबल स्टेट ब्रिजज एक आम बात है तो आज के जो मौडरन केबल स्टेट ब्रिज हैं वो ओडिश जैसे अकलमन लोगों की वज़े से हैं जिन्होंने तेड़ सो साल पहले ये साबित किया कि ऐसे खूपसुरत और बेहत कॉंपलेक्स ब्रिज को बनाना अब मुम्किन है चाइना में एंजिनियर्ज ने ओडिश की इस अनोखी खोज को 21 सदी के हिसाब से बेहतर बनाया और एक ऐसा केबल स्टे ब्रिज बनाया जिसे अब दुनिया का सबसे उंचा ब्रिज कहते हैं वेंडी को एंजिनिरिंग के इस अजूबे पर जाने का मौका मिला है ये ब्रिज अमेजिंग है मैं बहुत एक्साइटेड हूँ कि मुझे इस पर चढ़कर इस केबल स्टे ब्रिज को खुद करीब से देखने का मौका मिल रहा है यहाँ का नजार आपके होश उड़ा देगा ये हैरानी की बात है कि ये ब्रिज केबल्स पर टिका हुआ है और इन अमेजिंग टावर्स पर भी जो हमारे अगल बगल में है तो इस ब्रिज का कोई आंकर नहीं है इस जगह पर केबल स्टे डिजाइन ही ब्रिज बनाने का एकलौता रास्ता है इस पर 20,000 टन की डेक का वजन पड़ेगा जिसे जाया जाएगा और टावर्स से होते हुए ये जोर इसकी फाउंडेशन पर पढ़ने वाला है तो आंकर्स की ज़रूरत नहीं है लेकिन इतने केबल लगाना एंजिनियर्स के लिए बहुत भारी काम था असल में अंदर की तरफ लगने वाले कई छोटे और केबल्स को मिलाया जाता है और फिर उन्हें नीचे बनी आंकर पॉइंट से जोर दिया जाता है पहले एक केबल स्ट्रैंड को वाटरप्रूफिंग केसिंग में डाला जाता है फिर इसे किसी एक टावर से जोर दिया जाता है और फिर इसे एक ब्रिज डेक से जोरते हैं फिर केसिंग में बाकी दूसरी स्ट्रैंड डाले जाते हैं ऐसे 43 स्ट्रैंड से एक केबल बंडल बनता है जिन में से सबसे लंबा बंडल 382 मीटर का है हर bundle को पहले से calculate किये strain पर कसा जाता है इस bridge में सही cables और सही tension बनाई रखना जरूरी होता है इसलिए हर cable के अंदर एक gauge होता है जो bridge में आने वाला constant tension calculate करता है अगर कोई भी strand cable तूड़ जाता है तो control center के engineers को तुरंट पता चल जाता है ताकि वो उसे बदल सके cables को bridge के किनारे पर लगाने से सारी वर्फ नीचे खाई में जाकर गिरती है इस वज़े से सर्दियों में भी इस बेहत जरूरी bridge को बंद नहीं करना पड़ता आधे किलोमीटर की उंचाई वाला ये बेई फैन जांग फर्स्ट bridge दुनिया का सबसे उंचा bridge है ये एक दशमलव तीन किलोमीटर लंबा structure एंजिनेरिंग का एक करिश्मा है लेकिन ऐसे अनोखे structure को बनाने में एंजिनियर्स को और कई मुसीबतों का सामना करना पड़ा था इन टावल्स को बनाने के लिए एंजिनियर्स को इसमें उपर तक concrete भरने की जरूरत थी ये सोचकर दिमाग चकराता है ऐसे नामुम्किन structures बनाने के लिए इस टीम को बीते कल की खोजों को फिर से देखना होगा ये एंजिनेरिंग के इतिहास की बहुत special जगा है बहुत कम लोगों को यहां आने का मौका मिलता है ये है चाइना की गुई जो वैले जिसे प्रित्वी में बनी दरार कहते हैं इसे पार करने के लिए एंजिनियर्स एक नामुम्किन काम कर रहे हैं दुनिया का सबसे उचा ब्रिज बना रहे हैं बेपैन जैंक फर्स्ट ब्रिज लाखों लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है ये एक किलोमीटर से ज़ादा लंबा है और इसका में स्पैन 720 मीटर बड़ा है ये एक बेहत विशाल केबल स्टेड ब्रिज है लेकिन इतने बड़े स्ट्रक्चर को बनाने में कई खतरना चैलेंजिस का सामना करना पड़ता है आर्किटेक्ट वेंडी फॉक न्यू यॉक से एंजिनिरिंग के इस अनोखे करिश्मे को देखने आई है ये ब्रिज बहुत ही लंबा है और एक केबल स्टेड ब्रिज कभी भी इतना लंबा नहीं होता इतना लंबा केबल स्टेड ब्रिज बनाना बहुत मुश्किल काम है यहां सब कुछ कनेक्टेड है एक चीज को कुछ हुआ तो बाकियों पर भी असर होगा मान लीजे मेरे हाथ ये केबल्स हैं और जैसे जैसे ब्रिज की लंबाई बढ़ेगी वैसे वैसे केबल्स का एंगल और कम होता जाएगा और ये खतरनाग बात है क्यूंकि इससे डेक पर बहुत के लिए 30 से 40 डिगरी का एंगल सबसे सही होता है और इतना बढ़ा ब्रिज बनाने के लिए एक उचे टावर की जरूरत पड़ेगी मतलब जितना लंबा ब्रिज उतना ही उचा टावर ये बहुत ही लंबा ब्रिज है जिसे बहुत उचे टावर्स की जरूरत पड़ती है जिससे प्रॉब्लम्स और बर जाती है इन टावर्स को बनाने के लिए इंजीनियस को इसमें उपर तक कॉंक्रीट भरने की जरूरत थी ये सोचकर ही दिमाग चक्रा जाता है तो इतने उंचे कॉंक्रीट टावर्स कैसे बनाए जाएं? इसका जबाब बीते कल की अनोखी खोज में छिपा है मैं यहां आकर बहुत एक्साइटिड हूँ ये एंजीनेरिंग के इतिहास की बहुत स्पेशल जगा है बहुत कम लोगों को यहां आने का मौका मिलता है फिजिसिस्ट सूजी शी इंगलिंड के साउथ में बने हैंशिय में है शुक्र है हमने लिफ्ट नाम की चीज बनाई है तीन सो ती सीड़िया हैं और मैंने आधी भी नहीं चड़ी हैं अभी उन्हें एंजिनिरिंग के इतिहास की एक कम मशहूर पर जरूरी हिस्से को देखने का मौका मिला है 1860 और 70 में लोग कॉन्क्रीट से बहुत सी चीज़े बना रहे थे लोग उससे मूर्तियां और दूसरी कई चीज़े लेकिन कभी भी किसी ने कॉन्क्रीट का टावर बनाने की हिम्मत बिल्कुल नहीं की थी सबको लगता था कि वो अपने वजन से ही टूट जाएगा लेकिन एक इनसान सबको गलत साबित करना चाहता था अहां आखिरकार हम पहुँच गए ये है स्वे टावर वाव, क्या नजारा है ये पूरे 66 मीटर उंचा है जब ये 1885 में बना था तो ये दुनिया का सबसे उंचा कॉंक्रीट स्ट्रक्चर था मुझे यहां से पूरा जंकल दिखाए दे रहा है समंदर भी दिखाए दे रहा है ये कमाल है मैं हर तरफ कई किलो मेटर तक देख सकती हूँ इन खुबसूरत खिड़कियों से नजारा ला जबाब है मेरी मेहनत वसूल हो गई स्वे टावर को एंड्रू पीटरसन ने बनाया था एक रिटायर्ड हाई कोड जज जने आर्किटेक्चर का बहुत सबसे हरानी की बात यह है कि ये पूरा स्ट्रक्चर पीटरसन ने बनाया था जबकि उन्होंने कोई ट्रेनिंग नहीं ली थी बिना सिविल एंजिनेरिंग पढ़े ये बनाना बिलको नामुम्किन है चाइना के बेपहन जैंग ब्रिज के एंजिनियर्स की तरह ही पीटरसन को एक उंचा कॉंक्रीट ठावर बनाने का तरीका चाहिए था और उन्होंने जो कमाल का आइडिया सोचा उसने सारी दुनिया को बदल दिया कमाल की बात है कि पीटरसन ने सिर्फ तीन मोल्ड से ये पूरा टावर बनाया था ये आज भी दुनिया का सबसे उंचा नौन रीइंफोस्ट कॉंक्रीट स्ट्रक्चर है कमाल की बात ये है कि इसमें अब भी वो निशान दिखते हैं जहां एक के बाद एक नए लेयर्स बनाए गए थे और ऐसे ही हर लेयर को बनाने के लिए दो दिन लगते थे और फिर दो दिन नीचे का मोल्ड उपर ले जाने में इस तरह इसे बनाने में 6 साल लगे देखें यहां दो लेयर्स के बीच में लाइन्स दिख रहे हैं चाइना के बेपान जैंक फर्स्ट ब्रिज के एंजिनियर्स पीटरस इनके अनोखे कंस्ट्रॉक्शन मेथर्ड को एक नए लेवल पर ले गए हैं ये हैं दो विशाल ठावर्स जिन में से लंबा वाला दो सो उननतर मीटर का है ये सही माइनों में आज के एंजिनिरिंग मेगा स्ट्रॉक्शर्स है ये स्ट्रॉक्शर पहार जैसा है आप देख सकते हैं उपर से नीचे तक ये कितना विशाल है ये इतने लंबे हैं कि इनके सामने हम चीटी लगते हैं और ये सच में एंजिनिरिंग का एक करिश्मा है जिन्हें देख कर पूरी तरह से यकीन ही नहीं होता लेकिन इन टावर्स को बनाने से पहले इंजिनिर्स को पता लगाना था कि वो एक लाख बीस हजार टन कॉंक्रीट कैसे बनाएं बेइपन जैंग ब्रिज के डिरेक्टर जो पिंग को भी इसी परेशानी का हल निकालना था ऐसा ब्रिज बनाने के लिए हमें कई टन कॉंक्रीट चाहिए था और इतना कॉंक्रीट बनाने के लिए धेर सारी रेत लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पर नैच्रल रेत नहीं है यह एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है इस से निपटने के लिए उन्होंने यहाँ के मुश्किल हालात का फाइदा उठाने का सोचा इस प्रॉब्लम से निपटने के लिए हम लोगोंने लाखो टन मैनमेड सैंड बनाई आप देख सकते हैं हमने बड़ी चट्टानों को पीस कर इस काम के लिए यह रेत जैसा बना लिया है इस तरह चट्टानों को पीस कर रेत बनाना एक कमाल का आइडिया है और इससे एक और फाइदा भी होता है हम मैनमेड सैंड का साइज भी कंट्रोल कर सकते हैं और अलग-अलग स्ट्रेंथ वाला कॉंक्रीट बना सकते हैं आखिरकार टावर्ज का कंस्ट्रक्शन शुरू हो सकता है हजारों स्टील बार्ज से एक ग्रिड बना कर इस कॉंक्रीट को मजबूत बनाने का काम किया जाता है स्टील टावर्ज की तरह ही ऐसे सूपर टावर्ज बनाने के लिए क्लाइंबिंग फॉर्म वर्क इस्तमाल होता है इन टावर्ज को बनाने के लिए एंजिनियर्स को ऐसे मोल्ड बनाने पड़े और उसके बाद उन्होंने मोल्ड में कॉंक्रीट डाल कर उन्हें लोगों को लगा कर खड़ा किया और इस तरह उसे एक-एक सेक्शन करके बनाया इन मोल्ड को मैनियूली लगाने से ये काम पूरे कंट्रोल के साथ होता है और इसलिए एंजिनियर्ज इसे एक-एक शेप डिजाइन दे पाते हैं टावर जितना उंचा होगा, काम उतना मुश्किल होगा शुरुवात में कॉंक्रीट को विशाल वैट्स में रखकर टावर क्रेन से उठाया जाता है पर जादा उंचाई पर पंप की ज़रूरत होगी मैनमेड सैंड नाच्रल सैंड से थोड़ी जादा रफ होती है इसलिए इसे टावर के उपर तक पंप करना थोड़ा सा मुश्किल काम है तो हमें एक बड़े प्रेशर पंप से इसे उपर तक पंप करना पड़ेगा एक हाई पावर्ड पंप इस्तमाल करके ग्राविटी के खिलाफ इस कॉंक्रीट को 270 मीटर की हाइट पर भेजा जाता है यार ये टावर्ड तो खत्मी नहीं होते हैं और इनका उपर का हिस्सा तो दिखाई नहीं दे रहा ये बेहद कमाल के हैं इन दोनों विशाल टावर्ड को उपर तक बनाने में 46,000 क्यूबिक मीटर्स कॉंक्रीट इस्तमाल हो चुका था और ये जैसे आस्मान को चू रहे थे और हमें अभी भी मोल्स की वज़े से बनी हुई लाइन्स नीचे से उपर तक दिखाई दे रही हैं और ये बहुत ही कूल बात है इस टावर को अंदर से देखकर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ मेरी आवाज भी गूँच रही है इन बेहत विशाल टावर्स की वज़े से ये केबल्स ऐसे एंगल पर रहते हैं कि ये आसानी से इस भारी ब्रिज डेक का वजन उठा पाएं इस ब्रिज को इतना लंबा बनाने के लिए इन टावर्स को इतना उचा बनाना ज़रूरी है एंजीनियर्स ने ये काम करके दिखाया है पर इस विशाल खाई पर ब्रिज बनाने के रास्ते में आने वाला सबसे बड़ा चैलेंज अभी बाकी है ये लगभग 565 मीटर गहरा है और इतनी उचाई तक एक स्काफोल्डिंग बनाना ना मुम्किन है इस समस्या से निपटने के लिए भी इस टीम को बीते कल की खोजों का सहरा लेना होगा ग्वी जो चाइना का सबसे गरीब एलाका इस गहरी खाई की वज़े से यहाँ पर डिवेलप्मेंट नहीं हो पा रहा है इस परिशानी का हल है तबेई पैंजाइंग फर्स्ट ब्रिज दुनिया का सबसे उचा ये 279 मीटर उचा ब्रिज है याने कि न्यू यॉक के रॉकफेला सेंटर से भी कई उचा ये दो ठावर्स 224 केबल्स पर ठिके हैं जिनकी कुल मिलाकर लंबाई 400 किलोमेटर है जो पैनमा कनाल से पांच गुना लंबा है एंजिनियर्स को इस ब्रिज बनाने के सबसे खतरनाक हिस्से का सामना करना है याने ब्रिज डेक को बनाना स्काफूल्डिंग की बिना इतना लंबा ब्रिज डेक बनाते वक्त हम सपोर्ट कैसे करेंगे ये ऐसी समस्या है जिसे पुराने जमाने की होजों के सहारे ही सुझाया जा सकता है इंजिनियर लूप बिस्बी फोर्थ रिवर के पास है जो स्कॉटलंड में एडिनबरा के पास है ये एंजिनिरिंग के ऐसे नमूने को देखने आये हैं जो चाइना के टीम को मददगार साबित होगी अठारवी सदी में एंजिनियर्स को लंडन और एवरडीन के बीच में सबसे छोटी लाइन बनाने की बहुत जल्दी थी इसके लिए उन्हें स्कॉटलंड की इस कोस्ट पर ट्रैक बनाने की जरूरत थी लेकिन ये बड़ी एस्ट्यूरी दा फित ओ फोट बीच रास्ते में खड़ी थी और ब्रिज बनाना बहुत मुश्किल था तब का ब्रिज बनाने का तरीका था टेंपररी स्काफॉल्डिंग इस्तमाल करना जो पूरे स्ट्रक्चर को कंस्ट्रक्शन होने तक पकड़ कर रखता काम हो जाने के बाद स्काफॉल्डिंग निकाल देते हैं और ब्रिज पक्का हो जाता है यहां स्काफॉल्ड की मदद से ब्रिज बनाना लगभग नामुम्किन है यहां के एस्टिरी चौड़ी ही नहीं बलकि गहरी भी है और अगर आप स्काफॉल्डिंग के पोल्स को उतनी गहरी खाई में लगा भी दें तो यहां पर मौझूद मिट्टी और कीचड उस पोल को टिकने नहीं देंगे इस ब्रिज को बनाने के लिए एंजिनिरिंग का एक अनोखा करिश्मा चाहिए क्योंकि बिना स्काफॉल्ड के एक बहुत लंबा ब्रिज बनाना था और ऐसा पहले कभी नहीं किया गया ब्रिटिश एंजिनियर बेंजिमिन बेकर ने जब ये काम हाथ में लिया था बेकर का हल विक्टोरियन एंजिनिरिंग का ऐसा अनोखा नमूना है जो दुनिया में कहीं नहीं देखा जा सकता ये बहुती लाजवाब है ये है प्रिज इसे कहते हैं खुबसूरत नजारा ये धाई किलोमीटर का कैंटलीवर डिजाइन वाला ब्रिज है जो उस वक्त दुनिया का सबसे लंबा ब्रिज था ये अमेजिंग है हर एंजिनियर यहां काम करना चाता होगा पर यहां पर इतना लंबा ब्रिज बनाना आसान नहीं रहा होगा लेकिन बेकर के पास एक आईडिया था जो एंजिनियर्स के ब्रिज बनाने के काम आ सकता था कैंटिय लिवर ब्रिजज अपने बैलेंस के लिए जाने जाते हैं टावर के एक तरफ स्टील वर्क का वजन दूसरी तरफ के स्टील वर्क के साथ बैलेंस रहता है बेकर ने भी ये ब्रिज बनाने में काउंटर बैलेंसिंग का आईडिया इस्तमाल किया पहले टावर्स बनाए गये और फिर दोनों तरफ एक साथ ब्रिज बनाए गया जब भी ब्रिज के एक तरफ बीम लगाई जाती तो बिलकुल वैसी ही बीम ब्रिज के दूसरी तरफ भी लगाई जाती और इस तरह खुद ब्रिज ही अपने कंस्ट्रक्शन के लिए स्काफल्डिंग बन गया और ग्राविटी को भी संभाल लिया ये कमाल का आईडिया था और बेकर का रिस्क उठाना काम्याब रहा फोथ ब्रिज का इस्तमाल अठारा सो नब्बे में शुरू हो गया अब दिन भर में इस पर से 200 ट्रेंज गुजरती हैं और साल भर में 30 सफर करते हैं 130 साल पहले बेकर की लगाय अकलमंदी की वज़े से ब्रिजस को बनाने का तरीका ही बदल गया है अब एंजिनियर्स को ब्रिजस को बनाने में उनके नीचे से स्कैफल्डिंग का सहारा नहीं लेना पड़ता बस सेंट्रल टावर के दोनों तरफ बैलेंस बना रहना चाहिए और ऐसा करके कितने भी लंबे ब्रिजस बन सकते हैं भले ही उनके नीचे कुछ नहो चाइना के बेपैन जैंग फर्स ब्रिज में एंजिनियर्स बेकर के सीधे मगर कमाल के आइडिया को अलग ही उचाईयों पर ले गए हैं फोर्थ ब्रिज की तरह उन्होंने ये ब्रिज भी बिना स्काफॉल्डिंग के टावर्स के दोनों तरफ इसे केबल से बैलन्स करके बनाया है कंस्ट्रक्शन के वक्त इस खाई के ऊपर एक-एक बीम करके बनाने की बजाए पहले में स्पैन को अलग-अलग हिस्सों में बनाया गया फिर दुनिया में पहली बार डेक्स सेक्शन्स को इस स्पैन के नीचे लगा कर बनाया गया उन्हें अपनी जगा उठाया गया फिर डेक के किनारे पर जोड़ा गया इस तरह एक-एक बीम करके बनाने के मुकाबले कंस्ट्रक्शन दुगनी तेजी से होता है सिर्फ 42 महीनों में ही इतिहास में पहली बार इस वादी के दो किनारे आसपास में जुड़ गये थे लगता है जैसे मैं महीनों से इस ब्रिज पर चल रही हूँ यकीन नहीं होता ये ब्रिज कितना लंबा है ये वाकरी एंजीनियरिंग का करिश्मा है लेकिन इस ब्रिशाल 730 मीटर के स्पैन पर ट्राफिक को जाने देने से पहले डेप्यूटी चीफ एंजीनियर लिव भो को एक आखरी समस्या का समाधान निकालना होगा इस इलाके में बहुत सारे भारी ट्रक्स आते जाते हैं इस ब्रिज को डिजाइन करते वक्त हमें उन ट्रक्स के बारे में भी सोचना पड़ता था येस आपने इस तरह के हैवी ट्रक्स तो देखे ही होंगे ये काफी भारी होते हैं सेफ्टी के लिए एक ब्रिज का मजबूत होना बहुत जरूरी है खास करके इस तरह के लंबे ब्रिज का जब भारी गाडियां इस ब्रिज पर से गुजरेंगी और ये ठोस नहीं होगा तो डेक नीचे दब सकता है अगर ये बार-बार हुआ तो इससे फटीग होगा जिससे कि इस ब्रिज का मेटल काफी बिटल हो जाएगा और वो अच्छानक तूट सकता है ये और्थो ट्रॉपिक डेक 31 सेक्षिन्स जोड कर मनाए गया था इसका फिनिश्ट स्पैन इतना मजबूत है कि कभी नहीं दबता बीच में भी नहीं जाँच के लिए लियू बो अपने साथियों को वहाँ ले जा रहे हैं जहां आम लोगों का आना मना है यानि की ब्रिज डेक के अंदर वाव ये लाजवाब है यह बाद है हम उपर लगा और्थो ट्रॉपिक डेक देख सकते हैं यहां तक की टॉप प्लीट और यू रिब्स भी हमने इसमें छोटी रिब्स लगाई हैं ताकि ये भारी ट्रक्स का भी वज़न सह सके और हमेशा मस्बूत रहे ये और्थो ट्रॉपिक डेक लगाने से एक वर्ल्ड रेकॉर्ड तोड़ने वाला ब्रिज बनाना मुम्किन हो पाया है मैं सोच में नहीं सकता था कि इतनी उचाई पर इतना बड़ा ब्रिज कैसे बन सकता है ये एंजिनियर्स का बनाया हुआ सच में एक अजूबा है मुझे इसे देखकर काफी नाज होता है हमने कर दिखाया ये सच में बन चुका है सच में बहुत खुबसूरत है ये बेपैन जैंग फर्स ब्रिज एंजिनिरिंग को आसमान की उंचाईयों पर ले जा रहा है मैं सोच भी नहीं सकती कि अगर मॉडरन डे टेकनोलोजी नहीं होती तो ये ब्रिज कैसे बन पाता इस हैरत अंगेज प्रोजेक्ट को पूरा करने वाली टीम के लिए ये एक सबसे बड़ी कामियाबी है मेरे जैसे एक यंग इंजिनियर को ये ब्रिज देखकर बहुत प्रणा मिलती है हमने इसे बनाने के लिए शुरुआत से ही बहुत मुश्किलों का सामना किया है और बनाया है ये बहुत ही कमाल का है विशाल गूई जोव वाली को पार करता हुआ ये ब्रिज एंजिनिरिंग के सबसे बड़े अजूबों में से एक है ये एक दशमलव तीन किलोमीटर लंबा और नदी से 750 मीटर उपर जाने वाला ब्रिज दो विशाल टावर्स पर खड़ा है इसके 400 किलोमीटर के स्टील केबल्स बीस हजार टन के डेक को संभालते हैं वी पैन जैंक फर्स ब्रिज में मौडर्न एंजिनिरिंग की लाजवाब तकनीके इस्तमाल हुई है और इससे आखरकार सदियों से अलग रहने वाले दो इलाके जुड़ गए है हम अभी वही सफर कर रहे हैं लेकिन अब पांच घंटों की बजाए मुझे उस तरफ जाने में सिर्फ एक घंटा लग रहा है ये एक लाजवाब ब्रिज है जो बहुत ही खुबसूरत है यहां का नजारा होश उड़ा देता है ये ब्रिज यहां के लोगों की जिन्दगी बदल रहा है ये एंजिनियरिंग के लिए बहुत बड़ी काम्याबी है बीते कल की खोजों से सीख लेकर खतरनाक चैलेंजिस से जीत कर एंजिनियर्ज ने अपनी हद पार करके इस ब्रिज को बनाया है जब मैं इसे देखता हूँ तो मुझे बहुत गर्व महसूस होता है मेरे लिए ये मेरे बच्चे जैसा है अब ये बड़ा हो चुका है तो अब समाज में लोगों के काम आ रहा है इस तरह उन्होंने कर दिखाया है इंपॉसिबल को पॉसिबल